श्री शिवाय नमोस्तभ्याम, हर हर महादेव। दोस्तों देखिए, कल की कथा में पूज्य गुरुजी ने मात्र एक लोटे का बहुत ही अचूक उपाय बताया है, जो कि अभी तक पूज्य गुरुजी ने नहीं बताया था। बहुत ही खास उपाय, बहुत ही चमत्कारिक और बहुत ही शक्तिशाली उपाय है, जो कि शिव महापुराण का बहुत ही सिद्ध उपाय पूज्य गुरुजी ने बताया है, जो कि बहुत ही आसान भी है दोस्तों इस उपाय को करना। मात्र एक लोटा जल से आप महादेव को प्रसन्न कर सकते हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं और अपने घर की तमाम परेशानियों को दूर कर सकते हैं। दोस्तों मात्र एक लोटे जल से महादेव आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरा करेंगे। बस आपको रात को सोने से पहले एक लोटा जल इस जगह पर रख देना है और फिर उसी जल से आपको ये उपाय करना होगा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस उपाय को किस तरीके से और किस दिन करना है। दोस्तों देखिए, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारी एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से हर हर महादेव जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए। जैसा कि दोस्तों सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इस उपाय को करना किस दिन है। पूज्य गुरु जी के अनुसार इस उपाय को आप किसी भी सोमवार के दिन या एकादशी के दिन या नवमी के दिन या मंगलवार या फिर शुक्रवार के दिन कर सकते हैं। सुबह से लेकर शाम तक जब भी आपको टाइम मिले तब आप इस उपाय को कर लें। दोस्तों बस आपको इसमें स्वच्छता का पूरा पूरा ध्यान रखना है। जब आप इस उपाय को करें तब आपको नहा धोकर साफ सुथरे वस्त्र धारण करने होंगे। अब देखिए, जो एक लोटा जल है, सबसे पहले इसे आपको कहीं पर रखना है, जो पूज्य गुरु जी ने बताया उस तरीके से। अब देखिए बात करते हैं, जैसे कि आप सोमवार के दिन इस उपाय को करना चाहते हैं तो आपको रविवार की रात्रि में एक लोटा अपने घर का लेना है, जो कि आप तांबे का या पीतल का कैसा भी ले सकते हैं, ठीक है। उस लोटे में आपको अपने घर का शुद्ध जल भरना है। साथ में आपको एक मटका लेना है, जो मिट्टी का बर्तन होता है, मटका जिसमें पानी ठंडा करते हैं, ठीक है। उस मटके में आपको एक लोटा जल रात को सोने से पहले उसमें रखना है और मटके को ऊपर से कपड़े से आपको बंद करना है। साथ में जो आपने जल एक लोटा लिया है उस लोटे में आपको एक चावल का दाना और एक काली मिर्च का दाना आपको रात को रख देना है। अब सुबह उठकर, जैसे कि सोमवार के दिन सुबह उठकर नहा धोकर सारे कामों से फ्री होकर आपको साफ सुथरे कपड़े पहनकर इस एक लोटा जल को आपको लेना है, ठीक है। और इस जल के साथ में आपको एक बेल पत्री लेनी है, साथ में आपको एक चम्मच शहद लेना है। अब इन सारी सामग्रियों को आपको लेकर अपने घर के पास किसी भी शिव मंदिर में पहुंच जाना है। अब देखिए, शिव मंदिर में जाकर दोस्तों आपको सबसे पहले जो आपने जल लिया है उसमें से आधा लोटा जल आपको शिवलिंग पर श्री शिवाय नमोस्तभ्यम मंत्र का स्मरण करते हुए आपको बिल्कुल धीरे धीरे, बिल्कुल आराम आराम से आपको बैठकर, खड़े होकर नहीं, आपको बैठकर जो है शिवलिंग पर जल अर्पित करना है। अगर शिवलिंग ऊंची है तो आप खड़े होकर जल अर्पित कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ध्यान रखें आपका मुंह जो है उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए जब आप जल अर्पित कर रहे हो। अब आधा जल आपको बचा लेना है अब देखिए जो आपने बेलपत्री ली है, बेलपत्री के ऊपर आपको शहद लगाना है, ठीक है। पूरी बेलपत्री पर शहद लगाकर आपको बेलपत्री को अपने सीधे हाथ की हथेली पर रखकर शिवलिंग से चिपका देना है और बेलपत्री और शिवलिंग के ऊपर हाथ रखे हुए आपको अपनी कामना कहनी है। जो भी आपकी कामना हो वो आपको बटकेश्वर महादेव का ध्यान कर कर कह देनी है। अब देखिए आपका जो आधा बचा हुआ जल है वो आपको नंदी के ऊपर अर्पित करना है। पूरा जल नंदी के ऊपर अर्पित कर दें और फिर नंदी के कान में अपनी कामना कह दें। नंदी से बोलें, हे नंदी, मेरी ये मनोकामना है, इसे महादेव से कहकर पूरा करा दें। बस इतना आपको कहकर फिर आपको मंदिर में ही बैठ जाना है। मंदिर में बैठकर जितनी देर हो सके उतनी देर आप श्री शिवाय नमोस्तभ्यम या ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते रहें। फिर उसके बाद आप अपने घर चले आएँ। दोस्तों इस उपाय को करने से आपका जो भी काम होता है, आपका जो भी अटका हुआ काम है वो पूरा हो जाता है। साथ ही महादेव की कृपा से आपकी हर मनोकामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाती है और घर में सुख शांति और समृद्धि आती है। तो अगर आपको पूज्य गुरु जी द्वारा बताया गया ये उपाय अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हर रोज़ पूज्य गुरु जी द्वारा बताए गए नए नए उपाय मिलते रहें। मिलते हैं दोस्तों अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमोस्तभ्यम।